फाइनली इतने सारे इंतज़ार के बाद हमको मिल चुका है Yamaha MT 15 के काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट सीरियस वाले अपग्रेड्स। सो, सबसे पहले मैं बात करूँ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ Yamaha MT 15 version 2 के बारे में, क्या क्या मेजर अपग्रेड्स किए गए हैं, कब लॉन्च इवेंट होने वाला है, क्या प्राइसिंग रहने वाली है और कब हमको ये बाइक मिलने वाली है। तो पहले की मैं बात करूँ तो Yamaha 15 जो 2021 वाला मॉडल था उसके अंदर जो डिज़ाइन थी, सस्पेंशन थे, वो सब इसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं। हालांकि 99% जो डिज़ाइनिंग है उसको कोई भी चेंज नहीं किया गया। मेजर अपडेट है सस्पेंशन में। इसके अंदर हमको मिलने वाला है अप साइड डाउन फॉक्स, जिसके ज़रिए हम हमारे India के अंदर काफ़ी अच्छी तरह से रोड्स पे हम बाइक को चला पाएंगे, हमको काफ़ी कंफर्ट मिलने वाला है। दूसरे मैं अपग्रेड की बात करूँ तो इसके अंदर हमको जो डिस्प्ले आती थी उसके अंदर भी Yamaha ने बताया है कि हम चेंजेस करने वाले हैं। पहले हमको एक बजटेड बाइक के अंदर जो डिस्प्ले आती थी वैसे लगती थी, लेकिन इसके अंदर हमको थोड़ा इम्प्रूवमेंट मिलने वाला है। थर्ड इसका जो अपग्रेड है वो है main safety. Safety is our priority. इसके अंदर हमको पहले सिंगल चैनल ABS मिलता था, लेकिन अब हमको मिलने वाला है ड्यूअल चैनल ABS। इसका मैं काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था। मैंने ऑलरेडी Yamaha 2021 बुक करवाई थी, लेकिन एंड टाइम पे सेल्स रुक गए। Yamaha ने सब जगह से सेल्स रोक दिए क्योंकि ये वाला मॉडल आने वाला था और इसके अंदर जो कमियां थी वो Yamaha ने डेफिनेटली पूरी की है। अपसाइड डाउन इसके अंदर हमको फॉक्स मिल गए और साथ में इसके अंदर ड्यूअल चैनल ABS हमको मिलने वाला है। और ओवरऑल अगर मैं डिज़ाइनिंग की बात करूँ तो पहले Yamaha क्या करता था, हमारे India के अंदर जो डिज़ाइन करता था वो थोड़ी चेंजेस करके लाता था, लेकिन अब Yamaha जो Yamaha को जो MT 15 2022 वाला आने वाला है वर्जन, इसके अंदर ग्लोबली जो चलता है वो सेम हमको डिज़ाइन मिलेगा। इसका मतलब हमको पहले की तरह हमारे India के बाइक डिफरेंट नहीं दिखेगी, हमको पूरी दुनिया में जैसी चल रही है वैसे ही हमको बाइक दिखने वाली है। और आगे मैं अभी बात करूँ तो हमको ये बाइक कब मिलने वाली है। 11 अप्रैल को ऐसा बताया जा रहा है कि लॉन्च इवेंट होने वाला है। 99% एक्यूरेट है कि हम ये लॉन्च इवेंट होने वाला है। इसके अंदर हमको सारी चीज़ें पता चलने वाली है और अप्रॉक्सीमेटली इवेंट के बाद डेढ़ से दो महीने के अंदर हमको बाइक्स डिलीवर होना चालू हो जाएगी। इसकी प्राइसिंग Yamaha ने बताई, हम उन्हें ऑलमोस्ट सेम रखने की कोशिश की गई है, फिर भी मेरे हिसाब से मैक्स टू मैक्स पाँच या दस हज़ार इसके अंदर ज़्यादा हमको देने पड़ सकते हैं। पहले वन लाख फोर्टी थाउजेंड के अराउंड मिलती थी, लेकिन अभी वन लाख फिफ्टी या सिक्सटी ना वन लाख एटी थाउजेंड की मिलती थी, अब हमको वन एटी फाइव और वन नाइन्टी थाउजेंड में हमको ये बाइक मिल सकती है। ओवरऑल मैं बात करूँ तो मेरे को ये बाइक काफ़ी टाइम से पसंद है, काफ़ी टाइम से मैं ईगरली इसका वेट कर रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी बुक करवा ली है, लेकिन अब वो दिन दूर नहीं, फाइनली Yamaha MT 15 आने वाली है। प्राइसिंग मैंने आपको बता दी, माइलेज वाइलेज ये सब हमको सेम रहने वाला है। थोड़ी सी मैं आपको स्पेसिफिकेशंस बता दूं तो इसके अंदर हमको मिलने वाला है लिक्विड कोल्ड फोर स्ट्रोक हमको इंजन मिलने वाला है, 155 सीसी का हमको इसके अंदर इंजन मिलने वाला है और ये मैक्सिमम टॉर्क 13.9 पहले हमको प्रोवाइड करती थी, लेकिन इस वर्जन के अंदर 14.2 इसके अंदर हमको टॉर्क मिलने वाला है। सो ओवरऑल ये सब बातें थी, काफ़ी सारी चीज़ें सेम है। मेन जो अपग्रेड्स है वो है अपसाइड डाउन फॉक्स और हमारा डिस्प्ले, और साथ में हमको मिलने वाले ड्यूअल चैनल एबीएस। और भी काफ़ी सारे छोटे छोटे चेंजेस होंगे, वो हमको इवेंट में के अंदर हमको पता चलने वाला है। सो गाइस ये था पूरा का पूरा वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then bye bye.